ये है बजाज पलसर कहते हैं कि इस बाइक ने बजाज को डूबने से बचा लिया था और एक टाइम था जब बजाज चेतक स्कूटर इंडिया में मिडिल क्लास फेमिलीज के लिए एक एमोशन हुआ करती थी आज बजाज आटो इंडिया की सेकेंड लार्जेस टू विलर और दुनिया की नमबर वन थ्री विलर कमपनी है सालों तक इस कमपनी ने इंडियन टू विलर मार्केट पर राज किया है लेकिन एक दोर ऐसा भी था जब कमपनी के बंध होने की नौबत आ गई थी तब जापान के कावासाकी मोटर्स की केवी हंड्रेट और कैलिबर जैसी बाइक्स ने बजाज को डूबने से बचा लिया था लेकिन आगे चल कर ऐसा क्या हुआ कि बजाज ने कावासाकी का साथ छोड़ कर आस्ट्रिया की केटियम में अपनी दिल्चस्पी दिखानी शुरू कर दी क्या कावासाकी ने बजाज को धोखा दिया था उनके काफी अच्छे रिलेशन्स थे और वो महराष्ट्र में राकर कॉटन ट्रेडिंग का बिजनस किया करते थे केवल चार साल के फॉर्मल एजूकेशन के बाद ही जमना लाल भी इसी बिजनस से जुड़ गये और बिजनस के तोर तरीके सीखने लगे बच्छराज जी की डेथ के बाद जमना लाल बिजनस को अपने हाथों में ले लिए और 1927 में बच्छराज एंड कमपनी प्राइवेट लिम्टेट के नाम से एक नई कमपनी की निव रखे और इस तरह बचाज ग्रूप के विशाल बिजनस एंपायर की शुरुआत हुई जमना लाल बचाज अंग्रेजी हुकूमत के शक्त खिलाफ थे और महात्मा गाधी के स्वदेशी आंदोलन से जुड़े हुए थे उन्होंने तमाम फैक्टरीज की शुरुआत की ताकि लोगों को रोजगार मिल सके और हम देश में ही बने समानों का इस्तमाल करें गाधी जी के कहने पर उन्होंने 1931 में यूपी के लखीमपूर खीरी में हिंदुस्तान शुगर मिल की शुरुआत की जो आज बजाज हिंदुस्तान लिमिटेट के नाम से जाना जाता है और एशिया का सबसे बड़ा शुगर मिल है जमना लाल जी जब गाधी जी के साथ freedom moment में काफी busy रहने लगे तो बिजनस को उनके बड़े बेटे कमल नयन बजाज समालने लगे जो Cambridge से अपनी पढ़ाई पूरी करके वापस आये थे और बिजनस समालते ही उसको scooters, three wheelers, cement, steel और electrical appliance जैसे कई अलग-अलग sectors में diversify करना शुरू कर दिये 1945 में उन्होंने बच्छराज Trading Corporation Private Limited की निव रखी जिसे आज हम बजाज आटो के नाम से जानते हैं दोस्तों वैसे तो बजाज ग्रूप आज इंडिया की third largest business group है जिसका combined market cap लगबग 8 लाग करोड है लेकिन आगे वीडियो में हम सिर्फ बजाज आटो की जरनी को डिटेल में जानने वाले हैं आजादी के बाद हमारे देश में टू विलर्स की शक्त जरूरत थी लेकिन हमारे पास न तो इसकी technology थी और ना ही research और development की सुभधाएं और साथ ही government की तरफ से इतनी पावंदिया थी कि कोई भी विदेशी company इंडिया में अपना business नहीं कर सकता था इसलिए कमल नयान बजाज European countries से टू विलर्स और थ्री विलर्स इंपोर्ट करके बेजने लगे फिर साल आया 1959 जब उन्हें government से production का भी license मिल गया और अगले ही साल company को बजाज आटो के नाम से एक public limited company बना दी गई लेकिन अब मुश्किल तो ये था कि आखिर production किया कैसे ज़र और इसके लिए बजाज ने इटली की एक famous automaker पियाजियो के साथ एक deal sign किया जिसमें उन्हें वेस्पा स्कूटर के भारत में बनाने और बेचने का license मिल गया वेस्पा पियाजियो की एक successful scooter थी जो इटली और दूसरे European देशों में काफी पसंद की जाती थी और इंडिया में भी launch के बाद इसे लोगों का काफी अच्छा response मिलने लगा और फिर 1965 में कमल नयन बजाज ने अपने बिजनस की सारी जिम्मेदारी अपने बेटे राहूल बजाज को सौप थी जो हारवर्ड बिजनस स्कूल से MBA की पढ़ाई कम्पलीट करके वापस आये थी राहूल बजाज कमपनी के बिजनस को तेजी से expand करना चाहते थे लेकिन एक तरफ जहां गवर्मेंट के पर्मिशन के बिना कुछ भी कर पाना पॉस्बिल नहीं था वहीं दूसरी तरफ 1971 में पियाजियो ने भी अपने लाइसेंस को रेनियो नहीं किया अब बजाज को अपना अस्तितो बचाने के लिए खुद का एक टू विलर बनाने की मजबूरी थी पूरी टीम ने दिन रात महनत की और 1972 में वेस्पा से ही inspired एक स्कूटर बजाज जेतक को मार्केट में उतारा गया API लेंबरेटा के बाद बजाज चेतक भारत में बना दूसरा स्कूटर था और अगर आपका जन्म 90 के दशक या उससे पहले हुआ है तो आप बजाज चेतक स्कूटर के बारे में जरूर जानते हों और आपने भले ही इसी स्कूटर को चलाया हो या नहीं लेकिन इसके फेमस जिंगल हमारा बजाज जरूर गुनगुनाया होगा मारकेट में आते ही इसकी सेल्स इतनी तेजी से उपर गई कि बुकिंग करने के बाद डिलेवरी के लिए लोगों को सालो वेट करना पड़ा आम लोग बड़े ही शान से अपनी फेमिली को लेकर इस पर चला करते थे और इसी स्कूटर की इंडियन टूविलर मारकेट में मोनोपोली सी हो गई थी फिर आया 90's का वो दोर्थ जब इंडिया में कई तरह के एकनॉमिक रिफॉर्म शुरू किये गए और फॉरेन प्लेयर्स को भी इंडियन मारकेट में इन्वेस्ट करने का पर्मिशन मिला बहुत सारे इंटरनेशनल प्लेयर्स तो सालों से वेट कर रहे होते हैं कि कब ये इंडियन मारकेट में एंट्री ले पाएंगे और गॉर्मेंट के इस मूव ने उनको एंट्री लेने का एक मौका दे दिया होंडा मोटर्स ने भी जब इंडिया आने में अपनी दिल्चस्पी दिखाई तो सौव से भी ज़्यादा एप्लिकेशन उनके पास पहुँच गया जिनमें से होंडा ने थ्री कंपनीज को सलेक्ट किया बजाज आटो, हीरो और काइनेटिक लेकिन बजाज उस समय काफी बड़ा प्लेयर था इसलिए होंडा दो छोटे प्लेयर्स के साथ जाने के लिए डिसाइड करता है वो मोटर साइकल का बिजनस हीरो को देता है और स्कूटर का जो बिजनस होता है वो काइनेटिक को दे देता है बस अब यहीं से शुरुवात थी बजाज के बुरे दिनों की हीरो हुंडा की मोटर साइकल और काइनेटिक हुंडा की स्कूटर के चलते लोगों में गेर वाले स्कूटर की पापुलरिटी काफी कम होने लगती है जिसका सीधा असर बजाज चेतक की सेल्स पर पड़ता है क्योंकि उनका 80% रिवेन्यू चेतक की सेल्स से ही आती थी बाकी रही सही कसर यामहा आरेक संडेट और राज़दूत ने पूरी कर दी बजाज आटो की वैल्वेशन येर औन येर 40% की रेट से गिरने लगे और नौबत तो ये आगई कि मार्केट एना लिस्ट अब बजाज आटो के अंत को देखने लगे थे राहूल बजाज ने जिस बजाज आटो को 7.5 करोड से 12,000 करोड की कमपनी बनाया था उस कमपनी को अपने आखों के सामने बरबाद होते हुए देख रहे थे लेकिन उनके पास कोई आप्शन नहीं था होंडा, यामाहा और सुजगी के रिफाइंड और रिलाइबल इंजन का मुकाबला वो बजाज चेतक से नहीं कर सकते थे उनकी सोच अपनी पिता से बिलकुल अलग थी जिसकी वज़ा से उनके बीच काफी मध्वेद भी थे लेकिन अभी प्रायार्टी थी बजाज को बचाने की राजियू बजाज ने स्कूटर बिजनेस के हिस्ट्री को भूल कर बाइक प्रोड़क्शन में आगे बढ़ने का फैसला किया और अरली 2000 में जापान की कावासाकी के साथ पार्टनर्शिप में KB100, Boxer, Caliber, Eliminator और Wind 125 जैसी बाइक्स को मार्केट में लाँच किया गया और साथ ही अफरिका, नाइजीरिया, मैक्सिको, लेटिन अमेरिका और फिलिपिन जैसे देशों में इसको एक्सपोर्ट भी किया जाने लगा बाइक्सर बाइक तो अफरिका की लार्जेस शेलिंग बाइक बन गई और कावासा की बजाज कैलिबर को इंडिया में अच्छा रिस्पॉंस मिला लेकिन फिर भी बजाज आटो की मार्केट पोजिशन, हीरो होंडा, यामाहा और सुजकी के सामने लगातार नीचे गिरती जा रही थी राजियू बजाज ने अपनी स्ट्रेटजी को पूरी तरह से चेंज किया उस समय सारे मैनुफेक्चरर इंडिया की मेडिल और लोवर मेडिल क्लास को ध्यान में रखकर हंडेट सीसी सेगमेंट की सस्ती लाइट वेट कम्यूटर बाइक्स बना रही थी लेकिन लोगों की फाइनेंसियल कंडिशन अब पहले से बहतर हुई थी जिससे उनकी पर्चेजिंग पावर में भी इजाफा हुआ था और इनी सभी बातों को ध्यान में रखकर बजाज की रिसर्च एन डेवलेप्मेंट टीम ने एक पावरफुल और परफार्मेंस बाइक को तयार करने के लिए काम करना शुरू किया और साल 2001 में पलसर 150 और पलसर 180 को भारती मार्केट में लॉंच किया गया ज्यादा बड़े और पावरफुल इंजन, लॉंग वील बेस और मस्कुलर स्टाइलिंग के साथ पलसर एक प्रीमियम बाइक थी, साथ ही डिस्क ब्रेक और साइड स्टेंड इंडिकेटर इसे दूसरी बाइक से अलग बनाते थे राजिव बजाज की डिफरेंट स्ट्रेडिजी काम कर गई और पलसर बाइक ने मार्केट में ऐसी धूम मचाई की बजाज आटो एक बार फिर कॉम्प्टिशन में वापस आ गया इसके साथ ही 100cc कम्यूटर सेगमेंट में भी अपनी पकड मजबूत करने के लिए 2006 में बजाज प्लेटिना को भी लॉंच किया गया जो आज भी टॉप सेलिंग बाइक्स में शुमार है निश्चित रूप से कावासाकी का साथ बजाज के लिए एक जीवन दान से कम नहीं था उनके रिष्टे पलसर के लॉंच के बाद भी मजबूर बने रहे और 2009 में कावासाकी ने अपनी प्रीमियम बाइक्स के सेल्स और सर्विस के लिए भी बजाज के साथ एक डील साइन किया और उनके प्रीमियम डीलर्शिप के जरिये अपनी निंजा जैसी स्पोर्स बाइक को सेल करने लगे हाला कि राजियू बजाज के मन में एक कसक जरूर थी कि आखिर उनके पास फास्ट स्पोर्स बाइक बनाने की टेक्नॉलजी क्यों नहीं है उसी दोरान उन्हें पता चला कि आउस्ट्रिया की एक फेमस मोटर कमपनी केटियम काफी बुरे दोर से गुजर रही है और बैंकरप्सी की कगार पर है केटियम एक बड़ा नाम था और उसकी टेकनॉलजी राजियू बजाज के सपने को हकीकत में बदल सकती थी बजाज ने फोरन केटियम के 14.5% स्टेक परचेज कर लिये और अपने हिस्सेदारी को धीरे धीरे बढ़ाते हुए आज 48% की कंट्रोलिंग पोजीशन पर आ गए दोस्तों इससे बजाज को दो फायदा हुआ सबसे पहले तो उन्हें जिस एडवांस टेकनलोजी की जरूरत थी वो मिल गई और दूसरी उनकी ब्रैंड वैल्यू इंटरनेशनल मार्केट में काफी बढ़ गई बजाज आटो ने केटियम की मदद से अपने पलसर ब्रैंड को अपग्रेट करके पलसर एनस और आरस सिरीज को लॉंच किया जिसका आज यूथ में जबरदस्त ग्रेज है दरसल आश्ट्रिया में केटियम बाइक्स की मैनुफेक्ट्रिंग कोस्ट काफी अधिक थी इसलिए उनकी बाइक्स काफी महगी हुआ करती थी लेकिन जब उसका प्रोड़क्शन बजाज ने इंडिया में शुरू किया तो प्रोड़क्शन कोस्ट में लगभग 30% के गिरावट आ गई लेकिन दोस्तों केटियम से बजाज की नजदी किया कावसाकी को चूबने लगी क्योंकि कावसाकी और केटियम दोनों एक ही सेग्मेंट में बाइक्स का प्रोड़क्शन करती थी और बजाज के मुश्किल दिनों में भी कावसाकी ने अपने स्पोर्स बाइक की टेकनोलजी भी शेयर नहीं की, जिसकी वज़ा से बजाज मैनेजमेंट उनसे खुश नहीं था, कावसाकी को बजाज से अलग होने का अंदेशा पहले से ही था, इसलिए 2010 में कावसाकी ने महरा बजाज के साथ अपने सेल्स एंड सर्विस एग्रिमेंट को खत्म कर लिया, खैर अब बजाज को इससे कोई खास असर पढ़ने वाला नहीं, क्योंकि के टियम के साथ आने के बाद, 100cc सेग्मेंट में प्लेटिना और डिसकवर से लेकर, पल्सर जैसी परफार्मिंस बाइक और डोमिनार और ड्यूक जैसी शांदार स्पोर्स बाइक बजाज के पोर्टफोलियो में मौजूद हैं, और अगर थ्री विलर की बात करें, तो हमारे दिमाग में सिर्फ बजाज आटो रिक्षा का ही ख्याल आता है, 2017 में ही बजाज ने UK की ट्रैंफ मोटर साइकल के साथ मिड साइज बाइक के प्रोडक्सन और सेल्स के लिए भी एक ग्लोबल पार्टनर्शिप किया था, जिसके तहत उन्होंने अभी जल्दी ही जून 23 में स्पीड 400 और स्क्रेंबलर 400X बाइक को लॉंच किया है, आज बजाज आटो की टू विलर्स और थ्री विलर्स दुनिया के 70 अलग-अलग देशों में मौझूद हैं, और यही वज़ा है कि उनके कुल रिवन्यू का 50% हिस्सा एक्सपोर्ट से ही आता है, और आप जानकर हैरान होंगे कि दिसंबर 20 में बजाज आटो का मार्केट कैप 1 लेक करोड को भी पार कर गया था, जिससे यह दुनिया की most valuable two wheeler company बन गई थी, तो दोस्तों उम्मीद है कि बजाज आटो की यह सकसे जरने भी आपको पसंद आई होगी, thanks for watching.